तो hello good morning to all of you. तो कैसे आप लोग, उम्मीद करते हैं सभी को अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और हमारे वीडियो को लगातार देख रहे होंगे, समझ रहे होंगे। तो आज की क्लास में बहुत ही बेहतरीन टॉपिक लेकर आए हुए हैं। बहुत सारे बच्चों का डिमांड रहता है क्या कि B.Ed की जो एक जो कोर्स कर रहे हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा नंबर कैसे लाएं, यानी जो भी बच्चे B.Ed कोर्स कर रहे हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा नंबर कैसे लाना है, पार्ट वन हो या पार्ट टू हो या फाइनल आपकी जो एग्जाम होने वाली है उसमें नंबर बेहतर तरीके से कैसे लाए। कारण क्या है कि बिहार और यूपी जैसे स्टेट में होता क्या है कि आज के दौर में B.Ed की बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ गई है। जैसे 10 से 5 साल पहले अगर देखा जाए तो हर घर में इंजीनियर मिलता था, उसी तरह आज अगर देखा जाए बिहार में तो हर घर में आपका B.Ed कोर्स किए हुए एक बंदा मिल जाएगा। इसका कारण क्या है? तो अब क्या हो रही है ना कि B.Ed कोर्स करने के बाद टीचर में आपकी ज्वाइनिंग होने की या जॉब लगने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। इसी कारण से B.Ed जो कोर्स है बहुत ज़्यादा बच्चे कर रहे हैं और हो सकता है कि आने वाले पाँच दस सालों में B.Ed कोर्स करने वाले बहुत ज़्यादा बंदे हो जाएंगे, ठीक है। तो अब रही कि B.Ed में नंबर की इतनी ज़्यादा भाग दौड़ क्यों पड़ी हुई है कि नंबर हमें ज़्यादा चाहिए, यानी कि 80% मिल जाए, 75% आपका नंबर स्कोर कर ले। कारण क्या है? तो जो बिहार में टीचर ज्वाइनिंग जो प्रक्रिया होती है ना उसमें नंबर के अनुसार होता है। कैसे? क्वालिफिकेशन यानी कि आपकी मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन, B.Ed या आप डीएलएड किए हैं, कोई भी कोर्स किए हुए हैं, उसमें कितनी परसेंटेज है उसी परसेंटेज के अनुसार आपकी जो ज्वाइनिंग की जो प्रक्रिया होती है उसी अनुसार होती है। अब जाहिर सी बात है कि नंबर बेस पर यानी परसेंटेज बेस पर अगर आपकी ज्वाइनिंग हो रही है तो कोशिश करेगा हर कोई कि मेरा परसेंटेज ज़्यादा से ज़्यादा हो। अब जाहिर सी बात है परसेंटेज ज़्यादा चाहिए तो बेहतर तरीके से लिखना पड़ेगा एग्जाम में, बेहतर तरीके से समझ होनी चाहिए, है कि नहीं है? समझ होने से ज़्यादा बेहतर होता है क्या कि आपकी लिखने की तरीका क्या है, एग्जाम में जो पेपर लिख रहे हैं उसको कैसे लिखे कि ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सके। तो उसी के उसी टॉपिक पर आज की वीडियो बनेगी। पूरी वीडियो को लास्ट तक देखना। आशा करता हूं कि ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा आपके लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो भी बच्चे, जो भी स्टूडेंट जो B.Ed कोर्स कर रहे हैं उनके लिए समझो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसको लास्ट तक देखना। अगर वीडियो बेहतर लगेगा तब जाके चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर कीजिएगा। नहीं वीडियो लगेगा अच्छा तो comment कर कर जरूर बताइएगा, ठीक है। ध्यान समझेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कि B.Ed जो एग्जाम होती है दो साल की होती है। पहले एग्जाम, पहले पेपर यानी पार्ट वन में आपका जो यूनिवर्सिटी की तरफ से जो एग्जाम होगा उसमें सेवन पेपर होगा, यानी कि Cc1, Cc2, उसी तरह C C three, four, five, six और सी सी सेवन जो होता है आपका मेथड पेपर होता है। यानी जिस भी सब्जेक्ट से आप B.Ed कर रहे हैं, जो भी बंदा B.Ed कर रहा होगा उसको बेहतर तरीका से समझ आ रहा होगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ। अब रह गई तीन पेपर E P C one two three, ये जो होती है कॉलेज में होता है, इसको खास टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हर एक कॉलेज में इसकी व्यवस्था रहती है कैसे लेना है। बात, बात आप इशारों से समझ रहे होंगे, इसको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। रह गई आपकी सी सी वन से लेकर सी सी सेवन, इसको कैसे लिखना है, किस तरह लिखना है, अब ध्यान से समझना है। जो भी एग्जाम में जो आपके जो क्वेश्चन आते हैं कितने क्वेश्चन होते हैं? क्वेश्चन होते हैं पांच क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन यानी कि पांच क्वेश्चन का आंसर लिखना है। क्वेश्चन होता है दस, कैसे दस होता है ध्यान समझो, यूनिट बाय यूनिट क्वेश्चन आता है, यानी unit one, unit two, unit three, unit four, unit five. जो आप बुक खरीदे होंगे, बहुत सारे बच्चे बुक खरीद भी चुके होंगे, गेस पेपर जो मिलता है आपका नहीं भी खरीदे होंगे तो खरीद लीजिएगा, ठीक है। उस गेस पेपर देखेंगे तो यूनिट बाय क्वेश्चन लिखा होगा, प्रत्येक यूनिट से दो क्वेश्चन रहता है, जिसमें से एक क्वेश्चन का आंसर देना है, एक का नहीं देना है, जाहिर सी बात है। तो पांच यूनिट रहेगा यानी दस क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से पांच ही क्वेश्चन का आंसर लिखना है। ध्यान समझो, टोटल जो पेज होते हैं वो कितना होते हैं, पंद्रह पेज होता है। दोनों साइड मिला देंगे तो कितना होता है, तीस होता है, थर्टी कितना होता है, तीस होता है, दोनों साइड मिलाकर तीस होता है। ध्यान समझना, यानी कि तीस पेज है दोनों तरफ मिलाकर। क्वेश्चन पूरी कितना लिखना है आपको, पांच क्वेश्चन का आंसर लिखना है। एक क्वेश्चन के आंसर अगर आप छह पेज में लिख रहे हैं, छह पेज में, तो पांच जो क्वेश्चन का आंसर लिखते लिखते आपका कितना भर जाएगा, तीस पेज पूरी तरह से भर जाएगा। ये बात मैं क्यों बोल रहा हूं कि तीस पेज यानी पूरी तो पूरी कॉपी को लिखना है, यानी पूरी पेज भरना है। क्यों? देखो, दो तरह के बंदे होते हैं, एक तो बहुत ही होशियार है, बहुत ही तेज है, यानी आप क्लास जो है रेगुलर किए हुए हैं, पूरी जो जो भी आपके कॉलेज वगैरह में क्लास किया कराया गया है, आप रेगुलर क्लास किए हैं, बेहतर तरीके से समझ आपको है कैसे आंसर लिखना है, तो आप एग्जाम में क्वेश्चन जो है बेहतर तरीके से लिख सकते हैं। चाहे पेज आप तीस भरिए, पच्चीस भरिए, बाईस भरिए, तेईस भरिए, लेकिन आंसर जो है बेहतर तरीके से लिखे हैं तो नंबर ज़्यादा मिल जाएगा। दूसरी कंडीशन, बहुत सारे बच्चे क्लास रेगुलर किए नहीं हैं, डायरेक्ट आप एग्जाम देने पहुंच गए, पाँच दस दिन आप पढ़े हुए हैं या एक दो दिन पढ़कर बुक थोड़ा बहुत रीडिंग डालकर आ गए हैं एग्जाम देने, थोड़ी बहुत आपके आपको जो है क्वेश्चन के क्वेश्चन के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज है, लेकिन पूरी तरह से नहीं लिख सकते। वैसे स्थिति में क्या करना है, वैसे स्थिति में मैं जो बता रहा हूं उस वैसे लिखिए, एक आपका पेज भी भर जाएगा पूरी तरह से और आप बेहतरीन तरीके से लिख भी पाएंगे। गारंटी देता हूं कि पूरी वीडियो को लिख देखना, लास्ट में खुद समझ जाओगे कि कैसे लिखने के जो अज मतलब गजब ही तरीका है, आप उसे अगर समझ जाओगे बेहतर तरीका से तो यकीन करो कि पूरी पेज ही भर जाएगा और बहुत ही बेहतर तरीके से लिख पाओगे। जो कंटिन्यू क्लास किया, जो रेगुलर क्लास किया पूरी साल या दो साल तक जो भी क्लास किया है, और आप पाँच दिन दस दिन पढ़े हैं या दो दिन भी पढ़े हैं, तो उस उससे भी बेहतर लिख पाओगे या उसके अनुसार भी लिख पाओगे, कोई दूसरे में अंतर नहीं होगा। जितना उसका नंबर आएगा उतना आपका भी नंबर आएगा, आप भी टॉप कर सकते हैं अगर बेहतर तरीके से समझ पाएंगे तो। ध्यान समझना, इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि पेज क्यों भरना जरूरी है, ध्यान समझो, लास्ट तक समझ आ जाएगा कि पेज भरने की बात क्यों किया जा रहा है। तो एक क्वेश्चन के एक पहले एक क्वेश्चन जो है उसको छह पेज में लिखना है, पांच क्वेश्चन अगर लिखते लिखते जो है छह पचे तीस होता है, यानी तीस पेज पूरी तरह से कंप्लीट भर जाएगा। अब रही बात क्या, अब रही बात कि पहली बात तो छह पेज लिखेंगे क्या जी, सबसे बड़ी क्वेश्चन होती है क्या, या सबसे पहला क्वेश्चन दिमाग में बच्चों का आता होगा कि भाई छह पेज तो मैं बोल रहा हूं लिखने के लिए, लेकिन छह पेज लिखें क्या।
समझ रहे हैं? छह पेज लिखना क्या है भाई, तो ध्यान समझो क्या लिखना है। एग्जाम्पल के लिए एक मैं क्वेश्चन लेकर आया हूँ बाल अवस्था। ऐसे भी पेपर वन जो Cc1 होगा उसमें बाल अवस्था क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आ गया है, छप छप गया है, एग्जाम में जाकर देखना ये क्वेश्चन रहना ही है। चाहे क्वेश्चन कैसे रहेगा, मान के चलो या तो क्वेश्चन पूछ दे कि बाल अवस्था का प्रकार कितने हैं, बाल अवस्था का आयाम क्या है, या बाल अवस्था से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन रहेगा, यानी कि बाल अवस्था आपका रहना ही है। ये क्वेश्चन एग्जाम में छप गया हंड्रेड परसेंट, सबको पता है। मान के चलो ये क्वेश्चन आ गया बाल अवस्था। अब इस बाल अवस्था का आंसर कैसे लिखेंगे कि छह पेज मेरा भर जाए और बेहतर तरीके से लिख भी पाए। बाल अवस्था क्वेश्चन उतार दिए, उतारने के बाद नीचे मान के चलो वहां उत्तर जैसे आंसर लिखते, उत्तर लिख दिए, ठीक है, उत्तर लिख दिए। उत्तर लिखने के बाद पहला हेडिंग देना है क्या, प्रस्तावना। इंग्लिश में आपको लिखना है इंट्रोडक्शन, ठीक है, यानी हिंदी में क्या लिखे, जो हिंदी मीडियम है उनको लिखना है प्रस्तावना, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे इंट्रोडक्शन, ठीक है। इंट्रोडक्शन या प्रस्तावना आपको हेडिंग दे देना है, उसके नीचे एक लाइन छोड़कर दूसरे लाइन से आपको लिखना आंसर शुरू करना है। ध्यान सुनना, बहुत सारे बच्चे गलती क्या करते हैं, मान के चलो कि यहाँ हेडिंग डाल दिए प्रस्तावना, प्रस्तावना ऐसे लिख दिए, ठीक है, प्रस्तावना लिख दिए, उसके बाद ऐसे ऐसे आपको कर देना, लिख देना, ठीक है। यहां से आपको आंसर लिखना शुरू करें, एक लाइन आपको छोड़ देना, उसमें भी क्या करना है, मान के चलो पेज यहां से लिख रहा है, इसके आधे भाग से यहां से शुरू करना है आंसर लिखना, उसके बाद फिर यहां से लिखते ऐसे ऐसे लिखते जाना, ठीक है। ध्यान समझो, ये अब कोई बच्चा नहीं है कि इसको ज्यादा समझाने की जरूरत है, बहुत सारे बच्चे बेहतर तरीके से समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो पहला हेडिंग देना आपको प्रस्तावना। अब प्रस्तावना में मोटा मोटी क्वेश्चन क्या कह रहा है उसके बारे में इंट्रोडक्शन लिख देना है। जाहिर सी बात है इंट्रोडक्शन क्या होता है, बाल अवस्था का इंट्रोडक्शन क्या होगा, उसका मोटा मोटी लिख देना है कि क्या चीजें होती है बाल अवस्था में, कितने प्रकार का होता है कि, और बाल अवस्था क्या है, कैसे है, कितनी कितनी इसकी अवस्थाएं हैं, कि, किन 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 अवस्थाओं में क्या क्या होता है, जो भी चीजें याद हो मोटा मोटी आप उसके बारे में एक पेज लिख देना है सिर्फ सामने वाले पेज में। अब पेज को पलटेंगे, दूसरे पेज पे आएंगे, दूसरे पेज पे हेडिंग क्या डालेंगे, अर्थ एवं परिभाषा। क्या डालेंगे हेडिंग, अर्थ एवं परिभाषा। हेडिंग आपको ये मनोवैज्ञानिक नहीं डालना है, पहले अर्थ एवं परिभाषा डालना है। हेडिंग क्या डालेंगे, अर्थ एवं परिभाषा, ठीक है। क्या लिखेंगे दूसरी हेडिंग, अर्थ एवं परिभाषा। अर्थ और परिभाषा के बारे में एक पेज बहुत ही बेहतरीन तरीका से लिखने की कोशिश करना है, ठीक है। उसमें जहां तक लिख पाए लिख देंगे, पूरी पेज नहीं भर पाएंगे कोई दिक्कत नहीं, आधा पेज उसकी परिभाषा लिख पा रहे आधा पेज ही लिखिए। अब आधे पेज जो बची उसमें क्या लिखेंगे, उसमें हेडिंग क्या डालेंगे, मनोवैज्ञानिकों का कथन। यानी कि जो भी क्वेश्चन दिया हो, जैसे मान के चलो कि बाल अवस्था का मैं बता रहा हूं, तो बाल अवस्था के बारे में निम्न मनोवैज्ञानिकों ने अपने निम्न निम्न विचार या निम्न कथन रखे हैं या दिए हैं, निम्न विचार दिए हैं। अब उनके विचारों को क्या करेंगे, एक एक करके लिखना शुरू करेंगे। ध्यान समझना, जो भी आपको हेडिंग देना है यानी जो भी पॉइंट ऊपर लिखना है उसको ब्लैक पेन से कोशिश करें लिखने की।
कारण क्या होता है, ये हाईलाइट पॉइंट है, इसको आपको दिखना चाहिए, जो भी कॉपी चेक कर रहा है उसको दिखना चाहिए, तब जाके बेहतर नंबर आता है। तो प्रस्तावना को भी ब्लैक ब्लैक पेन से लिखने की कोशिश करना, अर्थ एवं परिभाषा हेडिंग जो है उसको भी ब्लैक पेन से लिखना, बाकी जो आंसर है उसको ब्लू पेन से लिखे। उसके बाद मैं बोला कि अर्थ एवं परिभाषा आधा पेज लिख दिए, आधा पेज जो बच गया उसमें हेडिंग क्या देंगे कि मनोवैज्ञानिकों का कथन। अब एक एक मनोवैज्ञानिक के नाम लिखना है, जैसे मान के चलो कि आप चार पांच मनोवैज्ञानिक के नाम याद कर लीजिए, जैसे कि आपका जीन पियाजे है, वाइगोत्स्की है, कोहलबर्ग है, एरिक एरिक्सन है, ऐसे चार पांच मनोवैज्ञानिकों का नाम आपको रट लेना है, याद कर लेना है। अब जीन पियाजे ऐसे हेडिंग दे देना है कि जीन पियाजे, जीन पियाजे के अनुसार, ठीक है, उसी तरह ऐसे डॉट देकर और एरो ऐसे मार के उसके जीन पियाजे के जो भी कथन है उसको लिख देना है। मान के चलो कि जीन पियाजे कथन आपको नहीं याद है तो जाहिर सी बात है क्वेश्चन का आंसर कौन सा लिख रहा है, बाल अवस्था का आंसर लिख रहा है या जो भी क्वेश्चन दिया हो उसके अनुसार कुछ भी लिख दो भाई। आपको नहीं पता है तो कोई गारंटी थोड़ी है कि जो चेक करने वाला है उसको पता ही होगा। अगर याद है तो लिखो, नहीं याद है तो लिख दो, उससे मिलता जुलता कुछ कथन लिख दो कि बेहतर तरीका लेकर, ठीक है। अब दूसरी उसी तरह मनोवैज्ञानिक नाम दे देंगे वाइगोत्स्की, उनके बारे में कुछ कथन लिख देंगे। उसी तरह कोहलबर्ग, एरिक्सन, जो भी है उनके उनके बारे में आपको लिख देना है कथन। मनोवैज्ञानिकों का नाम आपको लिखना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि जाहिर सी बात है आप B.Ed की एग्जाम दे रहे हैं, उसमें मनोवैज्ञानिक का नाम आपको पता ही नहीं है तो काहे का भाई आंसर लिख रहे हैं। तो मनोवैज्ञानिक का नाम याद कर लीजिएगा, उसको परिभाषा में डालना बहुत ही जरूरी है। अब ये दो पेज भर गया, तीसरी पेज आएंगे, तीसरी पेज पर महत्व लिखेंगे, वैल्यू महत्व लिखेंगे। किसी भी क्वेश्चन का महत्व बहुत ही आसान होता है लिखना। ये क्वेश्चन के क्या महत्व है, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन के अनुसार क्या महत्व होगा बच्चों के ऊपर, उसके बारे में थोड़ा बहुत लिख देना है, एक पेज उसको आसानी से भर देना है, ठीक है। दूसरे उसके बाद चौथा पेज क्या आएंगे, चौथा पेज पे हेडिंग डालेंगे विशेषता, ठीक है, विशेषता लिखना शुरू करा। विशेषता भी बहुत ही आसान होता है, जाहिर सी बात है, मान के चलो कि बाल अवस्था आंसर लिख रहे हैं, ठीक है, तो बाल अवस्था की विशेषता क्या होगी, बच्चे बहुत ज़्यादा जिज्ञासु होते हैं, रुचि लेते हैं, बच्चे मतलब किसी भी चीज़ को खुद से करने की कोशिश करते हैं, जिद्दी होते हैं, ठीक है, चंचल होते हैं, जो भी चीज़ें होती है वो सारी चीज़ें, जाहिर सी बात है कि B.Ed की जो एग्जाम होती है वो उसको अगर आप ध्यान से अगर किताब को पढ़िएगा तो आसपास के जो भी आपके वातावरण में, इन्वायरमेंट में जो भी बच्चे जो है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन रहता है, कुछ अलग नहीं रहता है। अगर आप नोटिस किए होंगे बच्चों को ध्यान से, अगर दिमाग में आपको याद आ रहा होगा एग्जाम के समय में अगर क्वेश्चन लिख रहे हो तो बहुत सारे मिलता जुलता आंसर है भाई, वही लिख सकते हो, जरूरी नहीं है किताब से छाप कर लिखना है, उसी से मिलता जुलता आंसर कुछ भी लिख सकते हो, समझ रहे ना। अब ये विशेषता जो है, विशेषता आपको हेडिंग दे देना है और विशेषता को ऐसे एक एक करके लिखना है कि विशेषता नंबर वन इसके बारे में कुछ लिख दिए और एक लाइन छोड़कर विशेषता नंबर टू ऐसे फिर उसके बारे में लिख दिए, फिर एक लाइन छोड़कर फिर विशेषता नंबर थ्री, इसी तरह ऐसे कर करके एक एक लाइन छोड़ करके लिखोगे तो पेज भी भरेगा और सुंदर भी दिखेगा, ठीक है। उस तरह क्या करना है, विशेषता से भी एक पेज भर दिए। पांचवा पेज में आए, पांचवा पेज में लिखना है क्या, क्वेश्चन के अनुसार। कहने का मतलब क्या है कि मान के चलो कि क्वेश्चन में पूछ दिया हो कि बाल अवस्था के प्रकार बताइए, तो आप तो महत्व लिख दिए, विशेषता लिख दिए, लेकिन प्रकार तो आप क्वेश्चन पूछा है, तो जाहिर सी बात है क्वेश्चन कुछ भी पूछा हो उसके बारे में भी तो एक पेज लिखना है ना जी। तो क्वेश्चन जो भी पूछे, ठीक है, उसके बारे में एक पेज लिखना है आपको, समझ ना। क्वेश्चन कुछ भी पूछे उसके बारे में एक पेज आपको लिख देना है। अब रह गई कि मान के चलो क्वेश्चन पूछ दिया कि बालावस्था के प्रकार, ठीक है, अब उसके बारे में कैसे लिखे। बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे कि लिख देंगे कि बालावस्था का प्रकार निम्न है और ऊपर से लिखते जाएंगे शैशवावस्था, बालावस्था या उत्तर बालावस्था, पूर्व बालावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, जो भी ऐसे लाइन से लिखते जाएंगे वो भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन मेरा एक बार तरीका देखो, ध्यान से समझो। ऐसे क्या करेंगे, ऐसे गोल कर देंगे, इसके बीच में लिख देंगे बाल्यावस्था, बाल्यावस्था, और ये बाल अवस्था को कोशिश करना कि ब्लैक पेन से लिखे इस बाल अवस्था को, ठीक है, मतलब इसको ब्लैक पेन से लिख देना है, ऐसे गोल करके लिख देना है बाल अवस्था, और उसके बाद ऐसे एरो मारना है, ऐसे तीर दे देना, ठीक है, ऐसे तीर दे देना, ठीक है, ऐसे ऐसे तीर दे देना है। अब एक एक करके नाम लिखेंगे, शिशुअवस्था, उत्तर बालावस्था, पूर्व बालावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, जो भी जितनी भी अवस्थाएं हैं उसको ऐसे करके लिखना है। इससे क्या होगा कि बहुत ही कम समय में देखोगे तो पूरा आपका कॉपी भर जा रहा है, कॉपी भी भर जाएगा और समय भी कम लगेगा और देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। इससे क्या होता है कि जो क्वेश्चन जो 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 आपका कॉपी चेक करेगा उसको देखेगा तो बहुत सुंदर भी दिखेगा और साफ सुथरा भी दिखेगा और कॉपी भी आपका भर गया, बहुत मतलब सब काम हो गया, इसी में सब काम हो गया। इसी तरह कोशिश करना चाहिए हर एक क्वेश्चन के आंसर इसी तरह लिखे। इससे क्या होता है ना कि एक तो खूबसूरत कॉपी भी हो जाता है और नंबर ज़्यादा आने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है, बहुत ज़्यादा चांस होता है। कौन ऐसे नंबर काटेगा जी, ऐसे अगर आप बेहतर तरीके से डिजाइन बना कर लिखे हैं तो कौन नंबर काटेगा, है कि नहीं है। तो इस तरह कोशिश करें, या आपके पास कुछ अलग तरीका होगा लिखने के लिए तो वैसे भी लिख सकते हैं। मेरे कहने का मतलब क्या है कि सुंदर साफ सुथरा लिखे, या जो नहीं जानता होगा ऐसे करके लिख के देखना, हंड्रेड परसेंट नंबर बेहतर आएगा। हो गया, पांचवा पेज आप लिख लिए, ठीक है। छठा पेज में आपको निष्कर्ष लिखना बहुत ही जरूरी है, याद रखना। कंक्लूजन यानी कि निष्कर्ष आपको लिखना बहुत ही जरूरी है। छठा पेज में आ गए, यानी कि एक पेज प्रस्तावना लिखे, दूसरे पेज अर्थ परिभाषा, उसी में मनोवैज्ञानिक कथन लिख दिए, तीसरे पेज महत्व, चौथी पेज विशेषता, पांचवी पेज क्वेश्चन क्या कह रहा है उसके अनुसार लिख दिए, छठे पेज पे आए निष्कर्ष, यानी कि मान के चलो कि ये छठा पेज हो गया, ये छठा पेज हो गया, यहां पर आपने लिखना शुरू किए, ऐसे निष्कर्ष लिखना शुरू किए। निष्कर्ष से लिखते लिखते क्या करेंगे, ऐसे लिखे, ऐसे लिखे, ऐसे लिखे, और यहां पर लाके आपको खत्म कर देना है। यानी कि निष्कर्ष का ये नहीं कि पूरा पेज भरना है, निष्कर्ष उतना भी बड़ा नहीं होता, निष्कर्ष पाँच छः लाइन का होता है, छः सात लाइन आप लिख सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा निष्कर्ष नहीं लिखना है, ठीक है। आधा पेज में लाकर निष्कर्ष को खत्म कर देना है। अब दूसरे पेज से सेकंड नंबर क्वेश्चन आपको लिखना शुरू करना है, सेकंड पेज से यानी दूसरी पेज से लिखना शुरू करना है। ध्यान समझो, ध्यान समझो, पूरी बात को ध्यान समझो। इस तरह अगर आप लिख रहे हैं तो एक तो आप छह पेज में भर गया पूरी क्वेश्चन। कैसे भर गया?
पहला क्वेश्चन उठाए, पहले पेज में प्रस्तावना लिखे, यानी सामने की तरफ में पेज पलटे, अर्थ एवं परिभाषा लिखे, दूसरा पेज कंप्लीट, तीसरी पेज में महत्व लिखे, चौथी पेज में विशेषता लिखे, पांचवी पर क्वेश्चन के अनुसार क्या पूछ रहा है उसको लिख दिए, छठा पेज में निष्कर्ष लिख दिए, छह पेज आपका कंप्लीट। एक क्वेश्चन का छह पेज में आंसर देना है, कंप्लीट हो गया। पांच क्वेश्चन को अगर छह छह पेज करके लिख रहे हैं तो पांच छक तीस होता है, यानी तीस पेज पूरी भर गई, पूरा कॉपी भी भर गया, बेहतर तरीके से लिख भी दिए। किसकी हिम्मत है कि आपकी नंबर काट दे? अगर आप खूबसूरत राइटिंग आपकी है, बेहतर तरीके से लिखे हैं, तो हंड्रेड परसेंट नंबर आपका ज़्यादा से ज़्यादा आएगा ही आएगा। जो बच्चे साल भर तक कंटिन्यू पढ़े हैं और आप पाँच दिन पढ़े हैं, देख लेना दोनों में नंबर के कोई अंतर नहीं होगा, बशर्ते आपकी राइटिंग भी अच्छी होनी चाहिए, है कि नहीं है? अगर राइटिंग खूबसूरत है, दिमाग में बहुत सारी चीज़ों को अगर आप रोक पाते हैं या याद कर पाते हैं, तो पाँच दिन भी पढ़ के जाओ, एग्जाम में बैठो, एग्जाम दो, कोई टेंशन नहीं है। जो साल भर पढ़ा उससे भी बेहतर नंबर ला लोगे, मेरी गारंटी, एकदम हंड्रेड परसेंट नंबर आएगा। ये ट्रिक अपना कर देखना, ऐसे लिख कर देखना, एकदम नंबर आना ही है। पेज भी भर जाएगा, बेहतर तरीके से लिख भी पाओगे और नंबर ज़्यादा से ज़्यादा आएगा। अब रह गई जितने भी पेपर होते हैं, जो सौ सौ नंबर का जो एग्जाम होता है उसमें अस्सी नंबर का ही आपका एग्जाम होता है और बीस नंबर कॉलेज की तरफ से मिलता है। उसी तरह जो पचास नंबर का जो पेपर होता है उसमें चालीस नंबर का आपका एग्जाम देना रहता है और दस नंबर कॉलेज की तरफ से मिलता है। ये जो प्रैक्टिकल की जो मार्क्स है ये कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है, कैसे मिलेगा वो आपके आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कैसे कॉलेज में किस तरह का कनेक्शन है या मतलब किस तरह आप क्लास वगैरह किए हैं, उसी अनुसार नंबर मिलेगा, उसकी अलग बात है। बाकी जो भी यूनिवर्सिटी की तरफ से जो एग्जाम होगी उसमें नंबर ज़्यादा से ज़्यादा आएगा, ऐसे आप लिख कर देखना। ये है तरीका। B.Ed का पेपर वन लिख रहे हो या पेपर टू लिख रहे हो, उसी तरह आप आसानी से एग्जाम दे, दे देंगे। कहने का मतलब क्या है, पार्ट वन का या पार्ट टू का एग्जाम दे रहे हो, ऐसे लिखना, नंबर ज़्यादा से ज़्यादा एकदम आएगा, श्योर आएगा। अगर वीडियो अगर बेहतर लग रहा हो, समझ आ रहा हो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई गई है, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें अगर मिस कर गए हों तो पीछे से फिर से आइएगा, फिर वीडियो देखिएगा, समझ आ जाएगा। इस पॉइंट को अगर कोशिश करना कि आप कहीं उतार लेना, इसको समझ लेना कि कैसे कैसे हेडिंग दे के लिखना है, बहुत फायदा करेगा। वीडियो बेहतर लग रहा होगा, समझ आ रहा होगा कि काम का चीज़ बनाया गया है, काम की वीडियो है, तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर कीजिएगा। जो भी बच्चे B.Ed के एग्जाम देने वाले हैं, दूसरों की भला हो जाएगी, आपकी भी भला हो जाएगी, ठीक है। और किसी भी स्टेट का हो इसी तरह लिखना है, ऐसा नहीं है कि दूसरे स्टेट में कोई बदल जाएगा। किसी भी स्टेट में है आप हैं B.Ed के एग्जाम दे रहे हैं तो ऐसे लिखिए, हंड्रेड परसेंट नंबर ज़्यादा से ज़्यादा आएगा। कोशिश कीजिए कि हर एक बच्चे की हेल्प करें इस वीडियो को शेयर करके, कहने का मतलब क्या है। और वीडियो अच्छा लग रहा होगा, जो नए बच्चे होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को लाइक कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जोड़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये आपकी कंप्लीट थी कि B.Ed Exam में कैसे लिखना है, किस तरह से एग्जाम देना है, किस तरह से बैठना है, क्या उसमें लिखना है, लिखने की मेन क्या कला है, कारण क्या है कि लिखेंगे तो बेहतर तरीके से लिखेंगे तभी आपका बेहतर नंबर आएगा। और नंबर की वैल्यू बाबू बहुत ज़्यादा है एग्जाम में और खासकर आपकी ज्वाइन टीचर की ज्वाइनिंग प्रक्रिया में। इसीलिए टेंशन बहुत सारे बच्चों की रहती है। बहुत सारे बच्चे हमारे पास कॉल भी किए थे कि किस तरह लिखना है कि नंबर बेहतर तरीके से आ सके, क्योंकि आज तक पढ़े नहीं है, दो दिन में पढ़ के हमको एग्जाम देना है, क्या लिखे।
तो भाई जो भी नहीं पढ़ा है, एक दिन दो दिन समय है पढ़ने के लिए, पढ़ लो कुछ, एक बार किताब को मोटा मोटी रीडिंग डाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बारे में थोड़ा बहुत आपको नॉलेज रहना चाहिए, ये पॉइंट दे दे के लिखते जाइए, आसानी से लिख सकेंगे। दूसरी बात, अगर आपके सेंटर पर चीट चल रहा हो, चीट चल रहा हो तो शरीफ बनने की कोशिश ना करें, आप भी चीट करें, लेकिन उस चीट को कैसे लिखना है, चीट में से पूरी तरह से पूरी आपको गेस में से नहीं नकल नहीं कर देना, पूरी छाप नहीं देना है, उसमें से भी क्या करना है, इस पॉइंट को उठाना है और इस पॉइंट को आप लिख दिए और उसके बारे में से मोटा मोटी कुछ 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 लिख देना है, पूरी तरह से एकदम छाप नहीं देना है, ठीक है। तो अगर नकल चल रही हो तो थोड़ा बहुत नकल करके आप भी लिख लीजिए, शरीफ बनने की कोशिश नहीं करें, ऐसे नहीं कि मैं भाई मैं तीस मार खान हूँ, मैं मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं लिख लूँगा, ऐसे कुछ नहीं, कोशिश नहीं कीजिएगा। नकल हो रहा हो तो आप भी लिखिए, आप भी फ़ायदा उठाइए, ऐसा थोड़ी है कि भाई आप नहीं लिखेंगे तो जहाँ कॉपी चेक होने जाएगा उसको उस पर पता चल जाएगा कि ये बंदा जो है बिना नकल करके लिखा है, इसको ज़्यादा नंबर दे दो, ऐसा कुछ नहीं होता है। जहाँ ऑफर मिल रहा है वो ऑफर का फ़ायदा उठाइए और बेहतर तरीके से एग्जाम में एग्जाम दीजिए, कॉपी लिखिए। आशा करता हूँ कि ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होगा। तो इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं, दूसरी किसी क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।